हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं एलीना यही तो बुलाए था कहां चली गई रुक मैं कॉल करता हूँ एलीना क्या हुआ लग नहीं रहा यार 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 यह मौसम कैसे खरब हो रहा है यह धुनसी कैसी हो रही है अरे इतनी सफेद दुन तो मैं पहली बार देख रहा हूँ हाँ यह देख यह दुन तो बादल बन गई ओ माई गॉड यह क्या हो रहा है इंसान प्रकृति के साथ खिलवाल करता है ना पेल काटता है इसलिए हो रहा है यह सब इससे पहले कि मौसम और खराब हो जाए एलीना कुले के नहीं कलते है Elina! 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 इझार भारीनों नrielइक हुआ लिए झृवा progress हो अने वाली है जुभा मेरा गाल जल रहा है इससा लग रहा किसीने जलते इंस की तीलही लगादियिए दिखा उ लगारा현, दिखा, तेरा गाल तो बिलू काला हो गया है ज्यसके किड़ी ने काट लियो दिखा? मेरा निजल रहा! जाओ! बज़ाओ! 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 लो बच्च बड़ोya लो बच्चा किसे पकड़ने के लिए किया रही है अलो शेक्योटी वार कोई काली कपड़े में भागा है पकड़ो उसे अभी जल्दी कैसा हस्पोटाल है कैसे सिक्योरिटी है अगर मैं वकपने आती तो वह शुबम का क्या होता मैम आप पहे को हम कबसे इसके विष्टेदार को ढूने कोशिश कर रहे हैं लेकि कोई कॉटेक्ट में अब तक तो आया नहीं मेरा नम रजनी है शुबम मेरा बेटा है मैं मैं अभी को या अभी अमेरीका से आया हूँ इसे अबने साथ ले जाने के लिए को बोलो सर वो काले कबलोहाँ आदमी यहाँ से भागिया आगाई भाग है पर तुम काम पीक इसल लिए हो सर अब इसके बीचे दोड़े लीग उला केरिगी पाग्या, केसी सिक्यॉरिटी इस हॉस्पिटल की, मैं अपने बेटे को ऐसे सिक्यॉर्टी वाले इस्पिताल में बिल्कुनी रहने दोगी, मैं इसको यहां से ले जाओंगी देखे मैं आप जो हो गया उसके लिए हम माफी चाहते हैं, पर आप इन्हें इस हालात में यहां से नहीं ले जा सकती मैं क्या कर सकती हूं और क्या नहीं, यह आप मुझे नहीं बताएंगे और हाँ, अगर आप उस आदमी को नहीं पकड़ते हैं, तो मैं पुलिस में आपके अस्पिताल के खिलाब रिपोर्ट लिखाऊगी चलो, यह औरत है यह मुसिबत, बाहर चल के देखते हैं चलो, यह प्यादब काम थे प्रूबत, आपके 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 तरेह बाभिस उसे अपके अस्पितान, जब्सक्टब के घपके लिगए झाह है खिए बाहर बाहर दूपलो, आपके बाहर प्रूपले बाहर वब्सक्राई बाहर भ्लाव अरे वेजनी जी, रुकिया, रुकिया वेजनी जी, अजीब हो रहत है, हमें पुलिस को इंफरम करना चाहिए, नहीं, कई हम न मुसिबत में पढ़ जाएं, लेकिन सर, अगर कल को कोई पूछता चुई, तो हम क्या जवाब देंगे, कोई पूछेगा तो बता देंगे, उसे उसकी मा ले गई अपने साथ में, पता नहीं, इस कॉलोनी पर किसकी नजर लग गई है, प्रणय बेटा, जिसको देखो, वो घर छोड़ कर जा रहा है, बस एक बार पता लग जाए कि, अखर ये सारे बंगले खरीद कोन रहा है, मुझे तो इन सब में, अभी मन्यू की चाल नजर आती है, सोसाइटी का प्रेसिडेंट बना ही इसलिए है, कि ताकि कुछ जोल जाल करके पैसे बना सके, और ये जितने भी घर विक रहे हैं, कुछ न कुछ कमिशन बनता इसका, लीजा, आगे आप ये मन्यू, ये कान है, अरे, चमनलाल जी, पकड़ो जरा, हाँ, चमन बचें, बहुत जल्दा आपके नाम पे हो जाएंगे, जरा जल्दी, मुझे धीमी आज कर नहीं, फास्ट फूड पसंद है, और अगर फास्ट फास्ट ये बंगले मेरे नहीं हुए, तो जो तुम्हें तीन करोड का चेक दिया है, वो रद करवा दूगा, समझेंगा, जी, समझ में आया, आज रात दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा, मेडम, अब क्या करेंगी, अगर खाली की हुए घर में फिर से नहीं लोग आ गए तो, ऐसा नहीं होना चाहिए, किसी भी कीमत पर, मेरी फैक्टर यहां तभी बन सकती है, जब इस कॉलनी में रहने वाला एक एक इंसान यहां से चला जाए, मगर आप यह करेंगी कैसे, जब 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 तो अगले तो अंगली तेरी करने बड़ती है, मुझे जानकर बहुत खुशी हुई, जब बहुत पसंदा है, बढ़ आप लोगो को बहुत पसंदा है, प्रित नगर कॉलनी न घर लेकर वाकई आप लोगों ने बहुत सही फैसला किया है, मुझे लगता है, अब आपको यकीन हो गया होगा कि कालोनी खाली करवाने में अभी मन्यू का कोई हाथ नही है, तो क्या इतने सारे लोगों ने अपने घर एक साथ बेची तिया ये सिर्फ एक सयोग है, अगर आप लोगों को मेरी इमांदारी पर इतना ही शख है, तो मैं प्रेसिदेंट पत से इ क्याने दो? हाँ, हाँ, करवाई ये एलेक्शन, लेकिन एक बार पहले अभी मन्यू को ये कालोनी फिर से बसाने दीजिये चले? हाँ, चलो अरे? ये क्या? ये धुनसा क्या लगने लगाए? ये तो पहली बार हो रहा है ये तो बादल है ये तो पहले है ये सफेद बादल, करण तो अदम बरज जासा है हाँ, ये तो बहुत अरों की बारिश होने वाली है अरे, ठीक है, ठीक है जला लूरी, जलो, जलो जलो, जलो जलो, जलो जलो आग बरस रही थी, अफिसर कभी सपने में भी नहीं सोचा था किस जंदकी में ऐसा नजारा भी देखने मिलेगा बादल पटा अंगारे बरसे मतलब बारिश की बुंदे आग की चिंगारे जैसे थी मुझे तो लग रहा था की वो बुंदे मेरी हड्यें गला देंगी सर, मुझे तो हर वक डर लगा रहता है कि कहीं अगनी वर्शा फिर से ना सुरू हो जाए अच्छा, आप एक बार फिर से याद कर बताईए कि कल रात को क्या हुआ और कितने बजे हुआ इस रात के दस बजे अच्छाने लगा और सुपेद बादल चाह गए थे बड़ सर, मौसम में भागने का था कि कल रात आस्मान बिलकुल साफ था तो आपको क्या लगता है कि हम लोग जूट बोल रहे हैं यह के है अगर यहां बारिश हुई है तो आसपास के अलाकों में बारिश होनी चाहिए थे लगे ना ब्रीद नगर को छोड़के आसपास इस तरह की बारिश की भून तक नहीं गिरी है मतनब बारिश कराई गई है हाँ सर प्राण जिर्म को नगर सकता है नगरोग यहाँ वह एड्योप्ण जो मेड़ी तु आउम बेले चुप जाप खड़ेने रहे सकते इसे का अगली डालने के लिए यह? तेजा अब आछ तेजाब के मारेश आचा-पास एटनाफ यहाँ इतना प्यानक जुर्म कॉन कर सकता है और क्यों चल्दी के डिफार्ट जल्गे हाँ मुझे बहुत दर्द हो रही है टॉक्टर का बोलो ले ये लोग भी ठीक वो ऐसे ही जले हैं जैसे बो लड़का शुभम जलाता ऐसा लग रहा है मानों किसी ने सिग्रेट से जलाया हो या फिर गरम गरम तेल के चीटे मारे हो अब पानी स्थर से उपर जा चुका है निशा लगता हमें पुलीस को सब कुछ बता देना चाहिए आखिर इतने लोगों का सवाल है पुलीस या से आईडी को इंफॉम करना ही चीए हूँ एप इतर सर एक बाद बतागी है प्लीज यह हम लोग ब्योरो के अंदर यह चाता, टोपी, रेंकोट यह सब पहन के क्यों बैठे पहले बारिश का मोसों होता था थंडी थंडी हावा पानी की ननी ननी बंदे लेकिन जब से यह एसीड रें का सिस्टीम शुरू हो गया ना तब से कोई नहीं जानता कि उनके उपर जो बरस रहा है वो पानी है या तेजाब अरे मगर सर, ब्योरो में टोमलोग सब सेफ है ना ब्योरो में के प्राउलम है इदर थोड़ी होने माली असे ड्रेंग तेजाब जो है ना वो हर चीज में छेत कर देता है अगर असी ड्रेंग ने सिमेंट और इट पत्थरों में छेत कर दिया और अंदर आ गई तो उससे बचने के लिए कुछ तो सुरक्षा होनी चाहिए कि नहीं अगर इतनी मजबूत शथ को असे रेंग पाड़ के आ सकती है तो फिर यह चाता क्या करेगा? चाता तो होता ही है हर बारिष की सुरक्षा के लिए यह देखी सर्थ यह जो तेजाब की बारिश हुई है यह दो किलोमेटर के रेडियस लोगी है सिर्फ और सिर्फ प्रीत में यह बारिश आर्टिफिशल तरीके से कराई गई है सर शायद क्लाउट सीडलिंगे जरीए हम हो सकता है क्या हो रहा है है इसब क्या पैन के रखा तम लगोंने यह दर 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 रहा है ज़ियो इसे डर्रैन से डर नहीं पज़ा सर जिसने भी यह एसद्रेन करवा है हो सकता है किसी से दुष्मनी यह कॉलोंनी ऐसा होना मशकिल है किसी एक आढमी से दुष्मनी निकालने के लिए कोई इस हद तक नहीं जाएगा इसा लगता है यह हमला पूरी कॉलोनी वालों के लिए था हाँ सर्थ तभी मुझरिम ने आइसे ड्रेन उसी वक करवाया जब सब लोग अपने घरों से बाहर थे दिनर पाटी के लिए सर्थ सर्थ ये मिस्स दामीनी कुमार है मासम विभाग से आप तो रोई है ना जिनके जरिये पर देखकर सबको पता चलता है कि बारिश का होने वाली और प्यार की धूप धूप ना खिलने वाली है? जी, मगर फिल्हाल तो बारिश होने का कोई असान नहीं है थैंक यू बोला था ना फ्रेडी सर ये सब की दरवत नहीं है मगर आप सुनते का है हो गया दामीनी जी आप ये बताए जो रिपोर्ट हमने मासम विभाग को भेजी थी वो आपने पड़ी? परसो रात ऐसी कोई बादल नहीं बने थे आकाश में जिसे तेजाब वाली बारिश हो और ना ही हवा में ऐसे कोई पल्यूटन्स पाये गए मतलब ये एसीड वाली रेन अर्टिफिशल थे लगता तो ऐसे ही है अरे? होरण सिक लाई भी है या किसी गलत जगे पागया हम लो? होरण सिक का मगाल देखके लगता है के अब लोग खुलू मनाली पहुच गया है बहुत बढ़िया बहुत अच्छे है मेरे गोवा के प्लान को गोवा के समुदर में डूबो करके तुम्हे कुलू मनाली आता रहा है अरे डॉक्टर साब आप अभी भी गोवा की बात को लेके रह रहे हैं तीन-तीन बार जाते-जाते रह गया हूँ मैं इस बार तो प्लेन में बैठ चुका था फिर ही कॉल आ गई अर्जेंट कॉल फो डॉक्टर सालू के CID कॉल सी बस आना पड़ाना अब CID की डुटी एसी है उने रिवर्स प्रोसेस में डार के तो रिवर्स करके मतलब रिवर्स का मतलब जैसे गाड़ में रिवर्स गयर नहीं होता रिवर्स लगाओ गाड़ पीछे जाती है ऐसे ही साइंट्स में भी रिवर्स प्रोसेस हो रह है दोक्साब, आपके इस केमिकल रिवर्स प्रोसेस से आप किस नतिजे बे पहुचे हैं? दया, बादलों का रंग और लगा तार पंदरा मिनट तक बारिष का होते रहना ये बताता है कि ये बादल 2-5 किलो मेटर की दूरी पर ही बनाए गए इसे जदा दूरी तर्माई एक मिन डॉक्टसाब, आप इतने यकीन की साथ कैसे के सकते हैं कि ये बादल 2-5 किलो मेटर के दाएरे से ही आए मरनेवाले की चमड़ी पर ये दो अलग अलग किस्म के अंश में ले है और ये दोनों अंश उस तेजाब के है और तेजाब के तरल और गैस फॉर्म की कैलकुलेशन से मैं इस नतीजह पर पहुंचा हूँ कि ये बादल पाँच किलो मेटर की दाएरे में ही बनाया है लेकिन डोग्साब एक बास समझ में नहीं आ लिए कि इन बनावटी बादलों से नखली बादलों से बारिश कैसे कर वाई देए एक किस्म के कैमिकल से जो टिगर का काम करता है और सबसे दिल्चस्प बात ये है कि पहले कुछ भी नजर नहीं आता है ना कोई कैमिकल ना कोई गैस और फिर अचानक बड़े-बड़े बादल नजर आते हैं और जब ये बादल हवा में मौजूद ऑक्सिजन से कॉंटेक्ट करते हैं तो तेज बारिश होती है मौसलाधार बारिश और डॉक्ट सब जो केमिकल इस्तमाल हुआ इस जर्म में वो किस तरका है एक किसम का केमिकल वेस्ट है बहुत ही खतरनाक केमिकल वेस्ट जिससे दो अलग-अलग किसम की चीज़े बनाए जाती एक पठाख है अदूसे कहस्समेटिक्स केमिकल वेस्ट निकलता है जर्बंध इस्पेल आई है पता चल जाएगा अरे वह साब रुकिये अरे कहां चले जा रहा है आप लोग अंदर अरे प्राइबेट प्रोपरटी है दिखता रही कि आपको यह दिखता है हुआ चले आईडीए हा मुझे यह यकी नहीं हो रहा है कि यह क्या कया कम यहां से किसी ने जही लिए गयास निकाल कर तेज़ाब की बारिश किये है तेज़ाब की बारिश? चेक कर लेते हैं अंदर पर यहार फैक्टरी में चिमनी तो नजर आने रही है इनने चिमनी के बादल के से बनाएंगे शाहिद कोई और रस्ता अपनाया होगा बादल बनाने का आस पार जूनते शाहिद कोई जरीली केमिकल मिल जाए देखो यह सर बुड़ा प्तुनून सर नए विकास इस फैक्टरी का पुराना मैनेजर आप लोग क्या डून रहे है एक जर्म के सुराग डून रहे हैं मगर सर यह फैक्टरी तो छे महीने से बन पड़ी है यहां कैसे कोई जर्म हो सकता है यहां से कुछ किलो मिटर दूर जो प्रीतनगर कॉलनी है उस पर आसिट की बारश की गई तो आप लोगों को लग रहा है कोई आसिट की बारश यहां से कराई गई है प्रीतनगर के बास यह एक फैक्टरी है जहां पर केमिकल का इस्तमाल होता है सर हमारी फैक्टरी में केमिकल्स बनते थे लेकिन जहरीले नहीं जिससे किसी को कोई नुकसान पहुचे पांच मिन में पता चल जाएगा कि इस फैक्टरी में जहरीले केमिकल्स थे या नहीं बन क्यों पड़िया ये फैक्टरी छेह मेने से मालीक लोगों ने सच्कार में मुछापजिया था था उनमें से कुछे कामिकल्स पर फाबंदि लगी थी तो पाक्टरी। लगा दिया क्षार्णारत लिएप केमेकल्क खाजाना था तर तूम पहे कहर हो कोई केमेकल मेलेगा नहीं यह पर तो आप और मैं बिना खासे या चीके बात मिनी गए सकते थे सर यहां कुछ केमिकल के ट्रेस्स मिले हैं यहां अब बले वो एसिट के बादल यहां से ना बनाए गया हूँ पर केमिकल यहीं से सप्लाई हुआ है तो मिस्तु विकास अब क्या कहना आपको कहीं क्रीत नगर हटा के आप यह फैक्टि दुबारा शुरू करना तो नहीं चाहते हैं सर बुझे इस बारे में कुछ नहीं पता, सच्ची नहीं पता नहीं सर सच्ची चालाब आपका? जी मंगतलाग वैसे प्यार से मुझे मंगू भी बुलाते हैं मंगू जी अभी हम लोग भी प्यार से ही पूछ रहें आपसे यह केमिकल यहां पे कौन लेकिया है कोई नहीं आयाता साब देख मंगू, छूट मत बोल ने तो आज के बाद खाना खाने के लिए तुझे नकली दाद का इस्तिमाल करना पड़ेगा साब मैं बिलकुल सच कह रहा हूँ मुझे वाका ही नहीं पता शावि तुमारे पास रहती है ना एक शावि मेरे पास है और यह इस्पैक्टरी के मालिक भूमरलाल जी के पास है भूमरलाल ? एडर बिजा उनका जरा आ जोँ इंटर प्रकाष सैतुमवन नम्बर 5 थेक्ष। वेलकॉम Dr. Pratash Daya Sir? एक्षिक्ट Daya CIDC थेंग आप आगए मैं आप कही इंतिजार कर रहा था आप फोन पुछ बता रहे थे के प्रीतनगर कॉल्ली में जो लोग हैल हुए उनके बारे में आपको जानते हैं Sir मैं बहुत शेर्मिंदा हमें तो बहुत पहले आपके पास आना चाहिए था साफ साफ बताईए बात क्या है Sir दर असल उन लोगों को जो जखम हुए है बहुत जखमा ने पहले भी एक इंसान के शरीय पे देखे हाँ sir और हम लोग उसका इलाज भी कर चुके है कौन हो Sir वो शुभम नाम का एक लड़का था यही कोई 26-27 साल का होगा और इतनी बड़ी बात आपने हमसे छिपा के रखे यह शुभम इस वक का है आपके हॉस्पिकल में नहीं उसे एक अवरत अपने साथ ले गए कह रहे थे कि मां इसकी मां हूँ रजनी नाम बताया था उसने बिना पेपरवर्क एक अवरत यहां से उसे जबरसी ले गई और आप लोगों ने यह बात पोलिस में बताना जरूरी नहीं संधिया सर मैं डर गया था मेरी नौकरी भी चली जाती और अस्पिताल का नाम भी बदनाम हो जाता एक डॉक्टर हो के ऐसे गैर सिमेदाराना रवीया शर्मानी ची आपको अचा इस रजनी और यह शुबम इनके कोई फोटो है पके पस हाँ सर वो सिसी टीवी केमरे में है निशा सर को निकाल के दे दो फोटो जी अभी लाई यह रजनी अपने आपको शुबम की मा पता रही है कुछ तो चक्कर है सर कहीं ए एसेट वाली बारश इस रजनी में तो नहीं कपाई कुछ कए हmäß नहीं सकते है औ कर भी सकता है और नहींहीं सकता है यह जो दो हाथसे व्यें जिसमें हिए खायल हुआ है और यह प्रीटनगर वाला हाथसा यह रखता है दोनों कहीने पहीं कनेक्टेड है अचा यह शुभम को हॉस्पिटल में कौन ले किया था सर मननन नाम का आद मिलाया था उसे इस मननन से पूछते है के यह शुभम उसे कहां कब और कैसे मिला अधे सर मननन आवारे साथ ही है ओके सर बजबस सर यही गाड़ी रोग भीजे यही वो जगह बिलकुल यही वो जगह सर जहां शुभम मुझे घाय लालप मेला था अच्छा काँ पर इधर जी सर जी सर यहीं से भागते देखा था मैंने उसे एक सर्रसी आवाज हुई थी धाय जैसी फिर मुझे लगा जैसे जैसे कुछ बरस रहा है अंगार जैसा लेकिन फिर उसके बाद सब गया था और शुभम मुझे उसी हालत में गिरा हुआ मिला सर इतना तो तया कि तेजा आपकी अच्छे खासी बारिश हुई है यहां पर आसपस देखो कुछ मिलता है करें कि छोगा पासी आपके खंग पासी यह के लिए हुई खंगा रहा हुदगा कुछ मैं व कयां झाला जैसेiska कि टुक्टा वहा है कि अनोता है कि नहीं सिर बैटरी गेशाइद हो ठीक है रख लो अनोगे दो काफी कुछ काम आएगा कि किसी चीज का डखकन है कि यह कैफ में तो कुछ लगा हुआ है जड़ा वह स्प्रेय ले किया हो कि अस्तर लगताय फिर से तेजाब का खत्रा है इस बार तुम्हें दूर खड़ा रहूंगा कि अंदाजा सही निकला तेजाब इसी में लेके आया गया था आएगा सार्ण हाँ खाट्री एदके सिर्ण यापी कुछ डबा के रखागिया है पोक्र्श जड़र आटावे से वे गॉड़ी, सुरी तो पुरी तन से जलिवी लाश है मनन, तब वो शुबं के साथ तुमने किसी और को भी देखा था क्या? नहीं सर, मैंने तो नहीं देखा था इतनी भे रहम मात दुब सर, कोई किसी को इतनी भेरहमी से क्यो मारेगा? किसी को मारने के तो कितने तरीके होते? यह तरीका क्या इस्तुमाल के है? मज़ लगता है, मारना मकसद नहीं था मकसद था ये तेज़ावाली बारिश का एक्सपेरिमेंट ताकि वही बारिश प्रितनगर में किया जा सके है प्रितनगर कॉलोनी वालों से पूछताच करते हैं शायद उनसे पता चल जा कि कौन कर सकता है यह साथ यह फोटो देखिए यह शुबम है इस पर भी वैसे इतेजा वाली बारिश की गई थी और यह है उसकी किटनाप और किया मैं लिए कब कहा के रजनी ने घ्याट किया है तो अवसे किसे किसाथ दुष्मेंधी हो तो दोचा लोगों के इसाथ हो सकती है पूरे यह एक उन्सान है जो हमें यहा निकाले के लिए किसी भी हाज तक चासकती है और वो है शाशा साशा सार यह बल्कुल सच कहरेए है यह है साशा, और यह साशा के लैब एसिस्टेंट, सर दोनों ने घर में ही कॉस्मेटिक्स की लाब खोल रखी, और इनकी लाब में मुझे उन्हीं केमिकल्स के वेस्ट मिले हैं, जो आसिद की बारिश करवाने के लिए यूस के गए गए, तुम हमारे साथ देरो चला, तो मैं मानती हूँ कि मैंने मोहले वालों को धमकाया था घर खाली करने के लिए, क्यूंकि सर वो मेरा बिजनेस बंद करवाना चाहते थे, लेकिन मैंने कोई तेजा आप वाली बारिश नहीं करवाई सर, तो वह केमिकल्स आपके घर में क्या कर रहे थे, मुझे कुछ नहीं पत बेकसूर को इस तरीके से ढराया धंकाय नहीं जाता लाई, शांत, तो ये सब क्या धरा इसी काया, ये नाटक कर रहे है, ये कोई नाटक निकर रहे है, क्योंकि जो केमिकल्स आपको इनके घर से मिले हैं, उनसे तेजाब की बारिश नहीं हो सकती है, जा? आपको पूरा कर रहे हैं, इस तरहा है, इस तुमना इस रिपोर्ट पढ़ लो, इस रिपोर्ट में साफ साफ लिखा वाया कि बारिश तो दूर इन केमिकल्स आप तक नहीं सकती है, पता है रिपोर्ट किसने लिखी है? किसने? तारिखा जीने अँ अँ तो पढ़ने की क्या थोड़ते ठ कुछ दिन को पुणना पर दा? शायद वो नया सरह इतना दूर नहीं है, इतना तो तह है कि उस केमिकल्स से तेज़ा आपकी बारिश नहीं हो सकता है, और वो केमिकल्स मिला है, साशा जी आपके कर पे है, आपको कुछ याद है रहा है कोई ऐसा आदमी आया हो हाल फिलाल मे जो ऐसा केमिकल्स आप कहां रख सकता हूँ? को नहीं भेजा है सर इतने सारे कार्टेंस के साथ मैं इन्हें कहां फेकती तो इसलिए मैंने इन्हें यहीं पड़े रहने दिया और यह बात तुमने आप तक नहीं बता है अपने सर आप CID वालों से मैं इतना डर गई थी इतना टेंशन में आ गई थी कि मैं सब कुछ भूल अच्छा वो मा कितने कितने डिलिवरी बॉइज थे सर दो थे उनके चेरे याद है आपको हां कुछ-कुछ गुट जवन्ती स्केच आटेस को बलवा लो और वो उनके स्केच बनो जीस आदेर शुपरम का एडरस मिल गया है ठीक है तो फिर देख लो मां पर क्या पता चलता सर सालुके सर की मदद से हमें पता चला है कि वो जली हुई लाश रे की थे ये शुबमर रे दोनों शायद यही रहते है हां सर अड्रेस यहीं का मिला है सर यह घर के सी मारिया नाम की औरता है अब आगे की कहानी ये मारिया जी की बताएं तुम्हारी इंमत कैसे हुई मेरा क काटने की कबसे कह रहे हो तुम्हारी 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 हो तुम्हा आटी जी आपका केबल गड़िया तो इतना गुस्सार है आप टीवी बहुत देखती है ना जब तुम बुड़े होगे ना तब तुम संझोगे कि अकेलापन क्या होता है और जब कोई बात करने वाला नहीं होता है तो इस टीवी से ही बात करते हैं लोग आसे मांजी हम शुषबम और रे की बारे में कुछ बात करने आ है उनका कुछ पता चला है वो दोनों आपके अप और ज्ट हमारे महींने से हमारे पास रहते हैं लेकिन पता नहीं कुछ दिनों से वो लोग आये ही नही है रे की मौध हो चुकी है क्या? कैसे? कुपजा हिल्स में एक अजीबो गरीब हादसा हुआ जिसमें रे तेजाब का शिकार बन गया हे भवान और शुभम वो कैसा है मैम अभी तक शुभम का कुछ पता नहीं चल पाया आप फिक्र मत कीजिए अम उसे जल ही ढून निका लेगे माजी इन दोनों का किसी के साथ कोई दुष्मनी कोई कहा सुनी हुई थी नहीं नहीं वो तो बहुत अच्छे बच्चे थे केमिकल इंजीनियर थे और आकरी भार आपने कब देखा था इनको तेरा तारीक को लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि जब से ये दोनों बच्चे गए हैं तब से मेरे दो किरायदार और गायब हो गए हैं तूसरे किरायदार? हाँ, वो ले और शुभम की सीनियर्स थे मुझे लगा चारों का ही पिकनिक मनाने गए होंगे इसलिए मैंने उनको ढूने की भी कोशिश नहीं की शेर, इनने सकेच दिखा हूँ इन में से किसी को पहचानती हैं? हाँ, ये दो तो सीनियर्स हैं लेकिन इसको मैं पहचानती नहीं इसका मतलब है शुभम हाँ और रे के साथ जो कुछ भी हुआ उसमें इनके बॉसस का भी हाथ है माजी, शुभम और रे के ओफिस का अड्रेस देंगे जरा सर, वो सेक्योर्टी गार्ड नहीं तो कहा था कि यहाँ पे कोई भी केमिकल यूनिट नहीं है वो मारिया जी ने कहीं बगलाद अड्रेस नहीं देतिया पता इसल लाएगा सियां, वो केमिकल डेटेक्टर लाइए ओना हां सर, माखे प्साय है गार 13 सियां. इसलिए भी कोमेकल यूगलницे। हुच्छा क्या वात है साथлом एफरी कोई कोरियर भिज़ाए था हकुछ मुजरिम को कोई कोरियर करके जु़ भिज़ए था जोजरेंप? सर हमें कोई समझ नहीं आ रहा है समझ यहा है यहां पर पहले कर्मे कल लिडिट थवा करता था नहीं साफ यहां तो पहले से कोरियर कम्पनी है जा, चेक करो सर इस पे चेक करने आ लिए कॉंटसी बात है सर इस पर टूरी स्पोट तो है नि तो तुम्हारे चेहरे का यह नक्षा टूरी स्पोट जैसे बना दूंगा संजा श्रेमान आसिड के ट्रेसेज है इसमें सर सर रूम में आसिड की ट्रेसेज है आसिड के ट्रेसेज है हाँ करम पशिभम और रे केमेकल उनट में वो गायब होके ऑसके तुमलोग भी गायब होके तुम भी गायब होके टुम आँकुदि सर रे श्रे ये नाम तो पहले कभी नहीं सुन ई सर सजह का नाम भी नहीं सुना नाजल्गा फिर सर कौन साशा सर हमने नहीं सुना कौन साशा अरे बाप रे बाप श्रेया यहां पर तो तेजा आपकी दुखन लगी है क्या सर वो प्रीत नगर कॉलनी वाला असर मिल गया ते आसर को बता दे सर अंदर वही तेजा आप मिला है जो प्रीत नगर कॉलनी पर बड़साय गया थे तुम लोग इस अखरी लोट थे ही कुरियर कर रहे थे लगता है की पूरी सफाय होनी से पहली हम लोग यहां पर आगे हैं तेरा पही बात नहीं इन श्वारों को खड़ा करते हैं और असी ट् कर आते हैं खायं भी बिना चट्री के स सर नहीं कर लागोंई है उसके कहने पर इक किया तुम लोगाई नहीं सर नातली मा रज्णीन है? ना इड्रेस ना फोन नमबर, सार वो खुदी कॉंटाइक करती थी जाभी भी हमारी ज़रवत परती सार में कुछ नहीं पता साथ शुबम कही लाज किसी क्लीनिक या हॉस्पिटल में चल रहा होगा आसपास कि सभी हॉस्पिल्स में पता करते हैं जो अब फिर से फोटो देख लीजिए कोई गलत फैमी तो नहीं हो रही है ना नहीं सर कोई गलत फैमी नहीं हो रही यही लड़का था और इसके पूरे शरीर पे तेजा वाले जखम भी थे और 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 अरत भी यही थी अंडेड परसेंट पर सर ना जाने क्यों इसको यहाइड मिट करा नहीं चाहरी थी जो इलाज होस्पिटल में हो सकता है वो घर नहीं हो सकता ना वा डॉक्टर साब वा लाख पते की बात कही है आपने अगर उसे शिवम की जान बचाना इतना ज़रूरी है तो वह ज़रूर आएगी सर लगता है खीचड़ी पग गई पग गई है तो परोज देते हैं जी आप डॉक्टर साब से मिलने जारी हैं रेजनी जी आपको मेरा नाम कैसे पता सिआएडी को सब पता है सिआएडी? हाँ, सिआएडी इस शिवम की जान बचाना इतना ज़रूरी था आपके लिए तो रात तो रात इसे अस्पताल से निकल वाय क्यों हाँ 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 ये चमनलल तो नहीं है आप किसे उठा के लेकी आए अरे, मुझे क्या बता कौन है हाँ, कलोनी को जरा जी भर के देखना है मेरे जीगर का टुकुडा ही रे मोती सा मुखळा है इस कलोनी का हाँ पड़ा प्यार आ रहा है आपको कालोनी पे आप कौन है और बंगले खरीदने आया है अब बंगले नहीं पुरी कलोनी खरीदने आया हूँ चाप लीजी नाम है मेरा बिल्डर दावे ली ये लो जी मेरा काल पतर बढ़िया है ना? आपका दिमाग तो ठीक है? हाँ जी देखें यहां कुछ बिकाओ नहीं है अड़ बिक चुका है बेटे लाल बिक चुका है ये सारी जर्भी सरकार से मैंने खरीद लिए आप लोग जो हो ना? इसमें गया खनूनी धंते रह रह रहे हो मैं निकाल के बाहर कर दूंगा अरे हमने बाकाइदा पैसा देकर खड़िदा ये घर आप होते को अने मैं आसा निकालने वाले? कल सुबह 11 बुजे बुल्डोजर आ जाएगा आपके घोसले गिराने मिलता हूँ सुके, सुके दाबली जी देखो, बहुत महेंगा पड़ेगा तुम्हें सब बेटे लाल जाबली जी जब सोधा करता है ना तो सस्ते महेंगे की परवाद नहीं करता कल मिलेंगा ओ बुल्डोजर का साथ भाई भाई टैटा भाई बाई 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 चलो नहीं चलो जो जो है कोण वो गही है नमुना ए अठेन एखोलारी और तुम्हेरेको थूंग रहा चया अरे चुकरा लोक यह क्या फुटोबड का मैड़ान ही रिड़ गृदश विल्हेंडह प्लीदकरा है अरे कैलो माप्रडि? गण निकालता है नागु है तुम आरे बापले अरे गारी निकालो नी अरे साई अरे किटर जहा रहा है अरे मैं ट्यरा एक मैने काट देका अरे थोर लोग जोने पर शुद्दर दो यहाँ नई कोली बनाने का चला भी मैं तुझे अपनी कोली घुमाता हूं मैं भी बहुत खटना कर्टमी है तुम पर्डुमन का नाम सुना है तया का नाम सुना है अभिजीट का नाम सुना है आँ मालू मैं ये CID वाले हैं तो क्या हुआ ओ पर्सनल जान पच्छान है उन्से मिरा हम तुम लोग को अंदर कवाड़ेगा संदा तुम अव डाबली अशुण माल सुना है उन्से मिजद अफचा हम बहुत अपने सी एड़ वालों के गाने सुना रहे हैं ना डाबली बाबु अब मेरी बात सुनो जैसे हिससाउ। वाले तुभे बचाने के लिए आएंगे, फिर शम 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 जब जोर की पारिश होगी, पानी की नहीं, तेजाब की पारिश होगी, तेजाब की. देखो, चुप चाप तुम सब बहार आजाओ, हम जानते हैं, दाबली तुम्हारे साथ है. देखो, देखो, मरी वी सी आइडी कैसी दिखती है. देखो, मरी वी सी आइडी को मारने चले थे, हां? अलवाए क्या? तुम्हारे स्तेजाब वाली बारिश से निपटने के लिए, पूरी तैयारी की साथ आये थे हम. हैंडे हैंड़ पुम्हारे साथ हैंड़ दिर झाली राध्यारे से अेस म्हारे सिरा मैंड़ दू। हैंड़ की साथ अेस्के अेसद्ट – के व言, देखो. कह एंड़ से निता Гरों जा थांते हैंवा सवचोचों – किर हैं अगर तुम CID वालोंने मुझे खरोच भी पहुचा ही ना तो ये बिल्डर दाबली जिन्दा नहीं रहेगा CID को दम किया तो हमारे ताश का वो पत्ता भी देख लो जिसे तुरुप का इक्का कहते हैं इन्हें तो पहचानते हो ना तुम बेटा हत्यार डालो बेटा को सब पता चल चुका है इनसे जीतना ना मुम्किन है नहीं जेरा पच्चान सा मुकडा तो दिखा दे प्रने प्रने जह समीन पर प्रीत्तेगर कालोनी बनी थी उसमीन हमारी थी पात साल पेले वांवारा इद, सब बाद हो गया मा और मेरे अलावा हमारा सारा परिवार चल बसा सरकार को लगा कि उस बार्ण में हमारी भी मौत हो गई उन्होंने वो जबीन एक बिल्डर को बेच दी उसने वहाँ पे कॉलनी बना डाली कि मापस है देखके दंग रहा कि हमारी जबीन पर लोगों के घर बस चुके थे अपने कानून का दर्वाजा खटटाया बहुत मदद मागी कानून का तो पस यह कहना था कि जो लोग रह रह रहा है उनको नहीं निकाला जा सकता तो तुमने गयर कानूनी तरीका अपना है तेजा आपकी बारिश करवाई ताकि लोग अपना घर खाली करके भाग जाए वो तर्कीब शुभम ने निकाली थी वो मेरा भतीचा है लेकिन प्रणाफ तो उसको भीबार ना चाता था मेरा दिल महीं माना मैने उसके बचा लिय तुमने तो वाए सब तुमने दिल में विकार की ममताना चाग उठती ना शाहता जब फाकड़े ना जाते इस गलत फेमी में नहीं रहे ना बखड़े तो तुम तब भी जाते माना के तुम लोग के साथ जो कुछ भी वब वब बेहद दुर्भाग यपूर्न है मगर ऐसे आज तक किसो को इंसाफ नहीं मिला अपना घर वापस पाने के लिए ना जाने कितने लोगों को मौत के गाट उतार तिया तुमने इसकी एकी सजा है भासी झाल झाल